नमस्कार दोस्तों, मैं kundansharma आप लोग सामने फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपको Google pay में अकाउंट create करना है या Bank account ऐड करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरा लाइव दिखाया हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक बने रहेगा ताकि आपको इस वीडियो की पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और फ्रेंड, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जितने भी मेरे नए नए वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा और ओपन करने के बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च दिख रहा होगा, सर्च पे जाकर जो है आपको Google pay आपको टाइप करना पड़ेगा। जैसे टाइप कीजिएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको Google pay का ये एप्लीकेशन आ जाएगा। तो आपको जो है इस Google Pay Application को download करना पड़ेगा। तो इंस्टॉल कर लीजिए सबसे पहले यहाँ पे। तो चलिए इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। आप देख सकते हैं Google pay जो है मैंने इंस्टॉल कर लिया। अब इसको ओपन कर लेते हैं ना। ओपन जैसे ही करेंगे तो सबसे पहले आपके पास में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। Google pay में अकाउंट create करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको फिल करना पड़ेगा। आप यहाँ पे वही मोबाइल नंबर फिल कीजिएगा जो आपका बैंक के साथ में रजिस्टर्ड है। आपको कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे अब जो है आपको ईमेल आईडी चूज़ करने के लिए आएगा। मेरे को ईमेल आईडी चूज़ करने के लिए इसलिए आ रहा है क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन है। तो यहाँ पे जिसके थ्रू आप क्रिएट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे क्लिक करके, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा तो आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा देख रहे हैं ये वेरीफाई कर रहा है, तो यहाँ थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा। देख रहे हैं आपका ओटीपी वेरिफिकेशन ये ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेगा। अभी देख रहे हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ओटीपी ले लिया और वेरीफाई भी कर लिया। तो देख रहे हैं जब आपका ओटीपी के थ्रू वेरीफाई हो जाएगा तब आपको दो ऑप्शन मिलेंगे इस प्रकार से। तो आपको स्क्रीन लॉक के थ्रू जो है आपको इसमें सिक्योरिटी करना है या 4 डिजिट का गूगल पिन आप इसमें जनरेट करना है। तो यहाँ पे आप पे डिपेंड करता है। तो चलिए मैं यहाँ पे गूगल पिन यूज़ करूँगा, यहाँ सेलेक्ट करूँगा और कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे गूगल पिन create करने के लिए आ जाएगा। तो ये आप अपने हिसाब से 4 डिजिट का गूगल पिन create कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे गूगल पिन create करने के बाद यहाँ पे री इंटर आपको गूगल पिन करना पड़ेगा। जैसे री इंटर कीजिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका Google pay में अकाउंट create हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि स्टार्ट विथ योर बैंक। यहाँ पे अब जो है आपको बैंक एक्टिवेट करना पड़ेगा इसमें, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पे जो है अब आपको अपना Bank account डिटेल ऐड करना पड़ेगा। Bank account डिटेल कैसे ऐड करेंगे, देखिए ऐड करने के लिए सिंपल जो है आप देख रहे हो ऊपर का पोर्शन, आप यहाँ पे जाएंगे और जब जाएंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो डेबिट कार्ड या Bank account. तो चलिए यहाँ पे बैंक पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे मेरा ऑलरेडी ऐड है बैंक, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको नया बैंक ऐड करना है तो आप ऐड Bank account पे क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बैंक ऐड करके दिखाता हूँ, तो ऐड Bank account पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपका जिस बैंक में अकाउंट होगा वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं किसी दूसरे बैंक का यहाँ पे चूज़ करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं बैंक ऑफ इंडिया सेलेक्ट करूँगा।
और यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू कर दीजिएगा और यहाँ पे अलाउ सब में कर दीजिएगा। यहाँ पे किसके थ्रू link है आपका बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट, तो वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अलाउ कीजिएगा। अलाउ करने के बाद थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा और याद रखें यहाँ पे आपके मोबाइल में बैलेंस होना चाहिए मैसेज वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मैसेज में पैसा कटता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आपका Bank account फाइंड किया जा रहा है और फाइनली यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका बैंक यहाँ पे इनिशिएट हो गया है, यानी कि बैंक डिटेल जो है ऐड हो गया। ऐड होने के बाद जो है आपके पास में इस प्रकार से आएगा, देख रहे हैं सिंपल। यहाँ पे अगर आपको अपना यूपीआई नंबर सेट करना तो आप सेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करके। अगर नहीं करना नोट नाउ पे क्लिक करेंगे। मैं सेट कर देता हूँ यहाँ पे। चलिए देख रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा, ऑलरेडी यूपीआई नंबर है, इससे बनवा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए गोट इट कर लेते हैं यहाँ पे और देख रहे हैं यहाँ पे मेरा बैंक डिटेल ऐड हो चुका है। देख रहे हैं प्राइमरी मेरा ये है। अगर आपको इसको प्राइमरी नहीं बनाना, दूसरे को प्राइमरी बनाना तो आप दूसरे को भी प्राइमरी बना सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे एच डी एफ सी बैंक को भी कनेक्ट करके देखता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। देख रहे हैं H D F C bank का भी यहाँ पे ऐड हो चुका है, Bank account एक्टिव करके मैसेज आ चुका है। देख रहे हैं दोनों बैंक यहाँ पे ऐड हो चुका है। क्लियर। तो मैसेज अभी टपाटप आ रहा है तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं अभी जो प्राइमरी अकाउंट है मेरा एच डी एफ सी बैंक है। अगर यहाँ पे मुझे बैंक ऑफ इंडिया को बनाना तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे सेट एज प्राइमरी अकाउंट है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी जो है आपका जो प्राइमरी अकाउंट है कौन सा बन गया, बैंक ऑफ इंडिया। अगर आपको लगता है कि दूसरे Bank account को बनाना चाहिए तो आप यहाँ पे अगेन जो है एच डी एफ सी को बना सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्लिक करके आप बना सकते हैं। देख रहे हैं अभी मेरा जो प्राइमरी है कौन सा हो गया, एच डी एफ सी हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप बैंक डिटेल को ऐड कर सकते हैं पेमेंट मेथड में जाके, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप पेमेंट करने के लिए रेडी हैं। तो पेमेंट करने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल लेके दिखा देता हूँ। सपोज़ कि यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू पेमेंट करूँगा तो पे कॉन्टैक्ट से आपको पे कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना पड़ेगा, अलाउ कीजिए। इसके बाद जो है यहाँ पे आप किसको करना चाहते हैं, मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ kundansharma, ठीक है, और मैं इसको पेमेंट करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे पे है, पे पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं एक रुपये पेमेंट करके चेक करूँगा। इसके बाद जो है आपके पास इस प्रकार से आएगा। तो यहाँ पे आपको किस बैंक के थ्रू हो रहा है वो बताया जा रहा है, पे वन रुपीज़ यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको ग्रांट करना पड़ेगा। जैसे ग्रांट कीजिएगा तो यहाँ पे ये सबसे ऊपर वाला ऑप्शन करना पड़ेगा और यहाँ पे देख रहे हैं पेमेंट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको फोर डिजिट का यूपीआई पिन डालना पड़ेगा। तो देखिए यूपीआई पिन आपको पता है, गूगल पिन आपने यूज़ किया था, सेम वही पिन आपको यहाँ फिल करना पड़ेगा। चलिए फिल कर दीजिए। तो मैंने यूपीआई पिन डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे ओके करेंगे। देख रहे हैं यहाँ पे वेट करते हैं किस प्रकार से यहाँ पे पेमेंट होगा। देख रहे हैं फ्रेंड्स, जब पेमेंट होगा आपका Google pay में तो इस प्रकार से आपका शो करेगा। ये सक्सेसफुल आपका पेमेंट हो चुका है। आप यहाँ पे क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं, ठीक है, कि पेमेंट हुआ है कि नहीं। देख रहे हैं पेमेंट कंप्लीटली दिख रहा है, किस अकाउंट से वो सारा चीज़ दिया गया डिटेल्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं किसको पेमेंट हो, वो सारा चीज़ यहाँ बताया गया है। तो आप भी इसी प्रकार से गूगल पे में अकाउंट क्रिएट करके आप डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं, या क्यूआर कोड के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो आप क्यूआर कोड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। देखिए क्यूआर कोड के थ्रू पेमेंट करना है तो सिंपल आपको जाना पड़ेगा, यहाँ पे देख रहे हैं स्कैन क्यूआर कोड है, तो किसी का क्यूआर कोड होगा तो आप इसके थ्रू स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आपको फ़ोन नंबर के थ्रू करना है तो पे फ़ोन नंबर पर जाएंगे, बैंक ट्रांसफ़र करना है तो आप सिंपल बैंक ट्रांसफ़र जाएंगे और जिस पर्सन को बैंक में भेजना है उस पर्सन का पूरा अकाउंट और री इंटर अकाउंट नंबर डालेंगे, आईएफएससी कोड और रिसिपिएंट का नेम कंफर्म करेंगे, उसका Bank account ऐड हो जाएगा। तो उसके बाद जो है आप उनको Bank account में डायरेक्ट पैसा भेज सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर आप यहाँ पे यूपीआई पिन भूल जाते हैं तो उसको आप कैसे रिकवर करेंगे। रिकवर करने के लिए सिंपल आप देख रहे हो ऊपर का बटन है, यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, Bank account पे आएंगे और यहाँ पे जिस बैंक से आप पेमेंट करते हैं, सपोज मैं एचडीएफसी बैंक से पेमेंट कर रहा था तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख रहे हैं फॉरगेट यूपीआई पिन है, आपको सिंपल इसी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना डेबिट कार्ड डिटेल्स फिल करके जो है आप यूपीआई पिन फिर से जनरेट कर सकते हैं। क्लियर यहाँ तक फ्रेंड्स, आप गूगल पे के मदद से जो है आप बहुत सारे जो है बिल का पेमेंट कर सकते हैं। पे बिल से पे बिल्स में जाएंगे तो बहुत सारे आप बिल का पेमेंट कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि मोबाइल रिचार्ज, इलेक्ट्रिसिटी, डीटीएच का रिचार्ज, फास्टैग रिचार्ज भी कर सकते हैं। गूगल प्ले में कोई सब्सक्रिप्शन ले रखे हैं तो वहाँ पे भी पेमेंट कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड का भी बिल पेमेंट कर सकते हैं, गैस सिलेंडर बुकिंग कर सकते हैं, ब्रॉडबैंड लैंडलाइन का भी आप बिल पेमेंट कर सकते हैं, पोस्टपेड मोबाइल का भी बिल पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे बिल है, यहाँ व्यू ऑल में जाएंगे तो आपको दिखेगा कि आप किस किस चीज़ का आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि इंश्योरेंस का पेमेंट कर सकते हैं, लोन का पेमेंट कर सकते हैं, म्यूनसिपल टैक्स का भी पेमेंट कर सकते हैं, या कोई आरडी आपने ओपन किया तो आप उसका भी पेमेंट कर सकते हैं। ऐसे कई तरह के जो है यहाँ पे बिल का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे बहुत सारे बिल का पेमेंट्स आप ऑनलाइन ही गूगल पे के थ्रू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दे सका कि आप गूगल पे में अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे 2022 में। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, ताकि फिर जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।